Welcome to EXAM TAK. Rajasthan homeguard vacancy आ चुकी है, जिसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। अप्लाई करने से पहले ये वीडियो जरूर से देख लीजिए, जहां पर अड़तीस सौ से ज़्यादा पद हैं, बिना परीक्षा के आपका सलेक्शन होगा, किस तरह से होगा वो मैं आपको बताऊंगा, और क्या अदर स्टेट वाले अप्लाई कर पाएंगे या नहीं वो भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। आठवीं पास की बम्पर वैकेंसी है, सो कंप्लीट डिटेल आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। ऐसे वीडियो यूट्यूब पर जो है बहुत कम होते हैं जहां पर आपको किसी वैकेंसी के बारे में कंप्लीट डिटेल होती है। अगर आपको ऐसी और भी वैकेंसी की अपडेट चाहिए तो फिर कमेंट करना, आपको जो है अपडेट रेगुलर तौर पर मिलते रहेंगे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को बिना स्किप किए देखना और उसके बाद अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। तो हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं Vacancy update डॉट इन पर। EXAM TAK के द्वारा वैकेंसियों के लिए एक अलग से वेबसाइट बनाई गई। आपको पता होगा EXAM TAK की जो वेबसाइट है वो नंबर वन वेबसाइट है जीके के कंटेंट के लिए, हिंदी में गूगल द्वारा इसको माना जा चुका है। अब हम लोग वैकेंसी के लिए जो है अलग से वेबसाइट बनाएंगे, Vacancy update डॉट इन। यहाँ पर जो है लेटेस्ट वैकेंसीज अपडेट की जाएगी। यहाँ पर राजस्थान होमगार्ड वैकेंसी के बारे में आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा। सो कंप्लीट डिटेल के लिए आप लोगों को गूगल पर जाकर सर्च कर लेना है Vacancy update डॉट इन। यहाँ पर आपको जानकारी मिल जाएगी, सही जानकारी मिलेगी, चाहे पहले नहीं मिले, एक दिन लेट हो जाएगा, लेकिन आपको सही जानकारी दी जाएगी। यहाँ पर अठारह से पच्चीस वर्ष, पैंतीस वर्ष तक के सभी आयु के लिए जो, जो भी आठवीं पास हैं वो आवेदन कर पाएंगे। अड़तीस सौ बयालीस पोस्ट हैं, ठीक है। तो यहाँ पर थर्टी फाइव एज है। यहाँ पर आगे आपको कंप्लीट डिटेल दी गई है, ठीक है। अभी हम लोग जान लेते हैं। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे होमगार्ड की वैकेंसी है, अड़तीस सौ बयालीस पोस्ट है। बारह जनवरी दो हज़ार तेईस से आवेदन शुरू हो चुके हैं और हाँ ग्यारह फरवरी दो हज़ार तेईस तक जो है इसके आवेदन किए जाएंगे। अट्ठारह से पैंतीस वर्ष के सभी अभ्यर्थी जो इसमें आवेदन कर पाएंगे। ढाई सौ रुपये फीस है, अलग अलग कैटेगरी के लिए फ़ीस भी अलग अलग है, वो हम लोग आगे जान लेंगे। तो चलिए फिर आगे देखते हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं पहले। तो अगर बात की इस वैकेंसी की इंपॉर्टेंट डेट की, यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे फॉर्म स्टार्ट बारह जनवरी से हो चुके हैं। ग्यारह फरवरी से पहले पहले इस वीडियो को अपने सभी एजुकेशनल ग्रुप में शेयर कर लेना ताकि सभी लोग अप्लाई कर पाए जो भी इंटरेस्टेड है। मार्च के लास्ट वीक में आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, क्योंकि इसकी जो फिजिकल डेट है ना, एग्जाम नहीं होगा, फिजिकल डेट जो है वो हो जाएगी फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल, यानी कि अप्रैल के पहले सप्ताह में ही इसका फिजिकल हो जाएगा। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया है, तभी यहाँ पर मैंने लिखा है, ठीक है। नेक्स्ट होमगार्ड की टोटल वैकेंसी की बात की जाए यहाँ पर, तो अगर बात की जाए इसमें दो अलग अलग कैटेगरी बनी है। जो अर्बन है वहाँ पर पैंतीस सौ पैंतालीस हैं, प्लस जो बॉर्डर एरियाज है जहाँ पर है टू नाइन सिक्स। तो इस तरीके से ये टोटल वैकेंसी है, आपको याद रखना है। एंड हाँ, जो अर्बन वाले हैं वो कहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, बॉर्डर वाले कहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, इसके लिए अभी वीडियो आगे देखिए, आपको पता चल जाएगा।
फॉर्म फीस की अगर बात की जाए राजस्थान होमगार्ड में तो जनरल और ओबीसी वर्ग के विद्यार्थियों के लिए यहाँ पर अगर बात की, एक सेकंड रुक जाइए आप लोग, हाँ ये देख लीजिए, अभी आपको सही दिख रहा होगा, दो सौ पचास रुपये जो है जनरल ओबीसी वालों के लिए रखा गया है और हाँ एसटी एससी और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए दो सौ रुपये यहाँ पर रखी गई है form fees. Home guard vacancy 2023 की अगर बात की जाए, मिनिमम एज लिमिट जो भी है एक जनवरी 2023 के आधार पर एज कैलकुलेट होगी। तो एक जनवरी 2023 को जो 18 वर्ष से अधिक हो और 35 वर्ष से कम हो वो सभी यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। आयु में जो भी छूट वगैरह है उसके लिए आप लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख पाएंगे, तो वो आप लोग देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब नेक्स्ट है राजस्थान होमगार्ड की योग्यता क्या है। तो इस भर्ती में आवेदन करने के लिए न्यूनतम योग्यता आठवीं पास है, ठीक है, आठवीं कक्षा आपके उत्तीर्ण होना चाहिए तो आप लोग यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं रहेगी। होमगार्ड की चयन प्रक्रिया कैसे होगी, चयन कैसे होगा वो बताइए हमको। तो, तो यहाँ पर आप लोग जान लीजिए होमगार्ड में सलेक्शन आपका जो है किस तरह से होने वाला है। सबसे पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड फिजिकल एक ही दिन होगा, ठीक है। तो फिजिकल वाले दिन ही पहले डॉक्यूमेंट आपके चेक कर लिए जाएंगे, उसके बाद होगा फिजिकल, क्या होगा अभी मैं आपको आगे बता दूंगा। उसके बाद होगा मेडिकल टेस्ट और फिर एक शॉर्ट इंट्रो टाइप होता है पाँच नंबर का, वो भी होगा। एंड ये टोटल कुल मिलाकर पचास नंबर का जो है एग्जाम टाइप का ये है और इसी में से सलेक्शन कर लिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये सलेक्शन प्रोसेस होने वाला है। तो जो भी अभ्यर्थी पढ़ाई में कमज़ोर है उनके लिए एक अच्छा मौका है। जो अभी भी पढ़ रहे हैं, किसी अदर गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको चांस लगता है, तो ऐसी वैकेंसियों में अगर आप लोग जा सकते हैं, बट ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। बट जो पढ़ाई में कमज़ोर हैं, अभी नहीं कर पा रहे हैं किसी वजह से, तो उनके लिए काफ़ी एक अच्छा मौका हो सकता है, ठीक है। होमगार्ड का फिजिकल टेस्ट अगर बात की जाए यहाँ पर किस तरह से होगा तो जान लीजिए आपकी हाइट होनी चाहिए 168 सेंटीमीटर पुरुषों की और 152 महिलाओं की। अब ध्यान रखना इसमें बारह जिले की जो शहरिया आबादी है ना, बारह जिले में शहरी आबादी, उनके लिए अलग से नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया है कि उनको हाइट और वेट वगैरह इन सब में छूट दी गई है। उसके लिए आप लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख लेना। पुरुषों के लिए जो है चेस्ट है 81 टू 86 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर का फुला होना चाहिए और 47.5 केजी जो है महिलाओं को वेट होना चाहिए। अब 15 नंबर की रेस होगी। 15 नंबर की रेस में अगर पूरे नंबर लाने ना आपको, तो आपको क्या करना होगा अभी मैं आपको यहाँ पर आगे बता दूँ। एक सेकंड आप लोग रुक जाइए। यहाँ पर Vacancy update डॉट इन पर ये जानकारी दी गई है। अगर आपको पूरे नंबर लाने हैं तो आपको एक किलोमीटर पुरुषों को दौड़नी होगी तीन मिनट तीस सेकंड में, ठीक है। अगर आप लोग तीन मिनट पैंतालीस सेकंड तक आते हैं तो आपको दस नंबर मिलेंगे। इसी तरह से नंबर कम होते जाएंगे। तो साढ़े तीन मिनट में आपको एक किलोमीटर रेस करनी है, उसके आधार पर आपको मिल जाएंगे पूरे, अगर बात की जाए बीस नंबर, सॉरी पंद्रह नंबर। नेक्स्ट यहाँ पर 800 मीटर की रेस होगी महिलाओं के लिए, यही तीन मिनट तीस सेकंड में। इसके अलावा पुरुषों के लिए होगा दस चिनअप्स, ठीक है, और महिलाओं को 16 फीट का गोला फेंकना होगा। अब ये फीट अलग अलग होंगे, है ना, 16 फीट फेंकेंगे तो 10 नंबर मिलेंगे, उससे आधा जो है कम कम होता रहेगा और चार के जी का ये गोला होगा। नेक्स्ट, इसके अलावा जो है बीस अंकों का अगर बात की जाए, ये कितने हो गए थे, पच्चीस प्लस पैंतीस हो गए थे, ठीक है, इस तरह से मतलब सॉरी पंद्रह प्लस दस हो गए थे पच्चीस, और पाँच नंबर का एक इंटरव्यू टाइप का मतलब जो है वहाँ पर आपको दे दिया जाएगा। तो तीस नंबर ये हो गए और बीस नंबर आपको जो है यहाँ पर मिलेंगे अन्य योग्यताओं के आधार पर। अन्य योग्यता जैसे अगर किसी ने R S C I T की होगी तो उसके भी कुछ दो चार नंबर ऐड होंगे, किसी ने एन सी सी की होगी तो उसके भी नंबर ऐड होंगे। इसी तरह की बहुत सारी अलग अलग जो है सर्टिफिकेट वगैरह हैं, वो आप लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देख लेना Vacancy update डॉट इन पर जाके। नेक्स्ट अगर बात की राजस्थान होमगार्ड के लिए आवेदन कैसे करना है, तो बहुत सिंपल सा प्रोसेस है। जिस तरह से राजस्थान की अन्य वैकेंसी के लिए आप लोग अप्लाई करते हैं, जैसे मान लो कांस्टेबल वगैरह के लिए, तो आपको सिंपली से S S O I D के माध्यम से आप लोग अपना जो है लॉगिन कर पाएंगे। Personal details, physical details, educational qualification वगैरह एंड पेमेंट करने के बाद में आप लोगों के आवेदन स्वीकार हो जाएंगे। सब कुछ ऑनलाइन ही होगा, कोई ऑफलाइन वगैरह का कुछ झंझट नहीं है। एडमिट कार्ड भी ऑनलाइन ही आएगा। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, वैकेंसी अलग अलग ज़िलों के अनुसार है। कोई सोचेगा कि मैं तो उस ज़िले से आवेदन कर दूं, तो ध्यान रहे आप जिस ज़िले के लिए आवेदन कर रहे हैं उस ज़िले का मूल निवासी होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट, मूल निवास जो प्रमाण पत्र होता है ना, वो ज़रूरी होगा। और साथ में अगर कोई बॉर्डर एरिया वाली वैकेंसी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उसके तीस किलोमीटर की परिधि के अंदर वो मूल निवासी होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो आपको ध्यान रखना, इसलिए मूल निवास आपका होना चाहिए जिस ज़िले के लिए अप्लाई करें। जोधपुर वाले जोधपुर में ही कर पाएंगे, जयपुर वाले जयपुर में ही आवेदन कर पाएंगे। अब ये इंपॉर्टेंट लिंक्स जो हैं ये आपको Vacancy update डॉट इन पर मिल जाएंगे, जहां पर जाने के बाद आपको जो है क्या करना है, अगर यहाँ पर आना है गूगल पे Vacancy update डॉट इन लिखना है, होमगार्ड वाली पोस्ट में आना है, जिसको अप्लाई करना है यहाँ पर क्लिक करना है, डायरेक्ट आप लोग अप्लाई वाले लिंक पर पहुँच जाओगे। ये ऑफिशियल वेबसाइट है होमगार्ड की और ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन, ठीक है। तो ये आप लोग देख लीजिए और टेलीग्राम चैनल यहाँ से आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। फिर अगर बात की जाए कुछ और भी डिटेल है, अपने इस वीडियो को दोस्तों के साथ में सोशल मीडिया पर ज़रूर से शेयर कीजिए ताकि और भी ऐसी जानकारी आपको मिलती रहे। बाकी इसके अलावा एमटीएस की वैकेंसी सत्रह तारीख को आने वाली है और भी बहुत सारी वैकेंसीज यहाँ पर Vacancy update डॉट इन पर अपडेट होती रहेगी। एक सीआरपीएफ की भी आई हुई है, यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे चौदह सौ अट्ठावन पद हैं, ये भी वैकेंसी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो यही था वीडियो, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिए। एंड जय हिंद, जय भारत।